और आखरी नियम है कि आप सबेरे ही सबेरे जब सोकर उठते हो तो सबसे पहले पानी पीओ जैसे ही आपकी आँख खुल गई तो पहले दो-तीन गिलास पानी पीलो उसके बाद आप टॉयलेक्ट में जाओ उठते ही पानी पीओगे तो दो फाइदे हैं पहला फाइदा ये है कि पानी पेट में जाकर बड़ी आथ को साफ करता है और जैसे ही बड़ी आथ की सफाई होगी पेट पे दबाओ पड़ेगा और आप संडास घर में जाएंगे दो-तीन मिनट में पेट आपका साफ हो जाएगा जिनका पेट सुबह एक बार में साफ हो जाता है उनकी जिन्दगी में कभी रोग नहीं आता इसलिए सुबह सुबह उठते ही पेट साफ होना जरूरी है और उठते ही पानी पीओगे तो मूँ की जो लार है वो पानी के साथ मिलकर अंदर जाएगी सुबह पेट में एसिड की मात्रा जादा होती है इसलिए लार का पेट में जाना बहुत जरूरी है इसलिए सुबह उठते ही पानी पीना बहुत जरूरी है ये चार नियम है आयुरवेद के पहला नियम खाना खाने के एक गंटे बाद पानी पीना दूसरा नियम पानी को हमेशा घूट घूट भरके पीना तीसरा नियम कभी भी जिंदगी में ठंडा पानी नहीं पीना और चोथा और आखरी नियम सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पीना चार नियमों का पालन जो भी अपने जीवन में कर सकता है वो वात पित कफ तीनों को संतुलित रख सकता है और जिसका वात पित कफ संतुलित है उसके जीवन में भीमारी नहीं आती है और जो भीमार नहीं पढ़ते हैं वो स्वस्थ और तंदृस्थ और सुखी रहते हैं उनकी जिन्दगी का खर्चा कम होता है और देश का भी बहुत सारा पैसा